हेलो एवरीवन, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज इस वीडियो में हम आपका जो सब्जेक्ट है history of india 1550 से 1700, इसका unit5 का टॉपिक करने वाले हैं। तो हमने यूनिट 4 तक कर लिया था, आज हम unit5 देखेंगे। तो देखिए आपका जो unit5 का टॉपिक है इसमें वो है society, culture, religion, sufism, naqshbandi, popular literature, Chakki Nama and Charkhanama. तो आज इस वीडियो में हम जो मेनली पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे sufism के बारे में एंड naqshbandi के बारे में। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। साथ ही वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपका जो unit5 का टॉपिक है जिसमें आपको पढ़ना है sufism के बारे में एंड naqshbandi के बारे में। तो sufism अगर हम देखें तो sufism का हिंदी में मतलब होता है सूफीवाद। ठीक है, सूफीवाद क्या था? सूफीवाद जो है ये इस्लाम में ये एक शाखा आप मान सकते हैं। इस्लाम में ऐसे लोग जो कि आध्यात्मिक रास्ते की तरफ बढ़े, उन्होंने सूफीवाद का निर्माण किया। ठीक है, सूफीवाद एक आइडियोलॉजी मान सकते हैं आप, विचारधारा मान सकते हैं, जो कि ये मानते थे कि अगर हमको ईश्वर की प्राप्ति करनी है, ईश्वर की खोज करनी है, तो हमको ध्यान करना होगा, तपस्या करनी होगी। तो ये किस पर जोर देते थे? ध्यान करने पर, तपस्या करने पर, ताकि ईश्वर की यानी कि अल्लाह की प्राप्ति हो सके। ठीक है, इसके अलावा इस शाखा के जो लोग थे, मतलब कि सूफीवाद, sufism मानने वाले जो लोग थे, वो भौतिकतावाद से दूर रहते थे। मतलब कि उन्होंने ये संदेश दिया कि अगर व्यक्ति ईश्वर की प्राप्ति करना चाहता है तो उसको भौतिकवाद यानी कि भौतिक चीज़ों से दूर रहना पड़ेगा, यानी कि जो मटेरियल थिंग्स है, ठीक है, इन सब से उसको, अ, विरक्त रहना होगा, मतलब कि इन सब में उसको आसक्त नहीं होना, अटैच नहीं होना। ठीक है, इसके अलावा इन्होंने इस चीज़ पर भी जोर दिया कि तपस्या जो है वो ऐसी चीज़ है जिसको करके हम ईश्वर के करीब जा सकते हैं, ईश्वर के नज़दीक जा सकते हैं। तो इन्होंने तपस्या पर भी जोर दिया। सूफीवाद मानने वाले जो लोग थे या जो सूफी संत हुए, वो ईश्वर के प्रति प्रेम तथा भक्ति पर जोर देते थे। वो मानते थे कि हर व्यक्ति के अंदर ईश्वर के प्रति प्रेम, आस्था, निष्ठा होनी चाहिए, भक्ति होनी चाहिए। ठीक है, अब ये भी इम्पोर्टेंट है कि ये वर्ड कहाँ से डिराइव हुआ है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। तो अब आपको ये भी पता होना चाहिए कि जो सूफ़ी शब्द है वो कहाँ से लिया गया है। तो सूफ़ी शब्द जो है ये अरबी भाषा के शब्द सूफ़ से लिया गया है एंड, uh, सूफ़ का मतलब होता है ऊन पहनने वाला। ठीक है, सूफ का मतलब होता है ऐसा व्यक्ति जो कि ऊन यानी ऊनी कपड़े पहनता है, ठीक है। तो सूफ़ी शब्द जो है वो कहाँ से आया है? अरबी भाषा के शब्द सूफ से आया है। तो exam में अगर आपके क्वेश्चन आते हैं तो आप ये भी ज़रूर लिखें। इसके अलावा सूफ का मतलब ऊन पहनने वाला होता है, मतलब कि जो ऊन के कपड़े पहनता है, एंड ऊन के कपड़े पहनने वाले जो व्यक्ति थे उनको उस समय आध्यात्मिक दृष्टि से देखा जाता था, ठीक है, उनको तपस्वी समझा जाता था। तो इसलिए जो व्यक्ति ऊन के कपड़े पहनता उसको तपस्वी समझा जाता था एंड इसलिए उसका नाम सूफ़ी पड़ गया, ठीक है। इसके अलावा आ, कुछ लोग मानते हैं कि जो सूफ़ी शब्द है ये सफ़ा शब्द से आया है, जिसका मतलब होता है पवित्रता। सफ़ा भी अरबी भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है पवित्रता। तो ये माना जा रहा है कि जो सूफ़ी होते हैं वो बहुत ज़्यादा पवित्र होते हैं, ठीक है। आ, इसके अलावा सूफ़ी के लिए अलग शब्द भी देखे गए हैं, कुछ अलग नामों से भी उन्हें जाना जाता है। जैसे जो सूफ़ी होते हैं उनको वली, फ़कीर, दरवेश इन नामों से भी जाना जाता है, ठीक है। एंड अब अगर हम बात करें कि सूफ़ीवाद का भारत में ओरिजिन कैसे हुआ, उद्भव कैसे हुआ, तो आपको पता है सूफ़ीवाद जो है ये भारत में उत्पन्न नहीं हुआ था, बल्कि ये दूसरे देशों में शुरू हुआ एंड then ये भारत में भी आया। भारत में कैसे आया? दूसरे देश के जब कुछ सूफ़ी भारत में आए किसी कारणवश, तो वो अपने साथ सूफ़ीवाद भी भारत में लेकर आए, ठीक है। तो इस्लाम जो था, सबसे पहले आपको ये बताना चाहिए कि इस्लाम भारत में कब आया, कैसे आया। तो ये माना जाता है कि इस्लाम जो है वो भारत में सातवीं शताब्दी में आ गया था, जब सऊदी अरब के जो व्यापारी थे उन्होंने भारत में प्रवेश किया, ठीक है। जो सऊदी अरब के व्यापारी थे वो भारत में पश्चिमी तटीय क्षेत्रों के साथ व्यापार करते थे एंड इसी कारण वो यहाँ पर आए थे, ठीक है। उसके बाद जब वो अपने साथ आए तो अपने साथ वो अपने धार्मिक गुणों को, अपने धार्मिक विचारधारा को भी लेकर आए तथा दूसरे व्यक्तियों को भी उनके धर्म के बारे में पता चला, ठीक है। इस धर्म ने मुल्तान तथा सिंध में प्रवेश किया आठवीं शताब्दी में, ठीक है। आठवीं शताब्दी में क्या हुआ, जो मोहम्मद बिन कासिम थे उन्होंने भारत पर हमला कर दिया कुछ क्षेत्रों में एंड वहाँ पर कब्जा कर लिया। एंड क्योंकि वो भी सूफ़ीवाद के समर्थक थे तो सूफ़ीवाद से काफ़ी ज़्यादा भारत में फैलना शुरू हुआ। भारत में सबसे ज़्यादा जो सूफ़ीवाद था वो दिल्ली सल्तनत के शासनकाल के दौरान प्रमुख हुआ, ठीक है। तो exam में आप ये भी लिख सकते हैं कि सूफ़ीवाद को ज़्यादा प्रमुखता दिल्ली सल्तनत के शासनकाल के दौरान मिली थी दसवीं तथा ग्यारहवीं शताब्दी में, ठीक है। भारत में सूफ़ीवाद जो है वो कई मूल भारतीय अवधारणाओं को अपनाते हैं, मतलब कि उन्होंने जो सूफ़ी आए थे भारत में उन्होंने भारतीय अवधारणाओं को अपनाया, बहुत सारी भारतीय अवधारणाओं को उन्होंने अपनाया था, जैसे योग मुद्राएं, संगीत, नृत्य, इन सबको, ठीक है। हालांकि वो सूफ़ी संत थे लेकिन फिर भी उन्होंने भारतीय अवधारणाओं को अपनाया।
तो ये भी इम्पोर्टेंट है जो कि आप लिख सकते हैं। उन्होंने कौन कौन सी भारतीय अवधारणाओं को अपनाया था? योग मुद्रा, संगीत तथा नृत्य। ठीक है, सूफीवाद के जो अनुयायी थे, मतलब कि सूफीवाद को फॉलो करने वाले जो लोग थे वो हिंदू तथा मुसलमान दोनों पाए गए। ऐसा नहीं था कि सिर्फ इस्लाम मानने वाले लोग ही सूफीवाद को फॉलो कर रहे थे, उसके अनुयायी बन गए थे। बहुत सारे हिंदू जो थे वो भी सूफीवाद के अनुयायी बने। ठीक है, अब सूफीवाद में दो व्यापक आदेश थे। पहला था बशागा, जो इस्लामी कानूनों का पालन करते थे। ठीक है, बशागा जो लोग थे वो क्या करते थे, इस्लामी कानूनों का बहुत ही दृढ़ता से पालन करते थे। दूसरे थे बेशागा, जो कि काफ़ी ज़्यादा उदार थे, ठीक है, लिबरल थे। जो बेशागा थे उनको मस्त कलंदर भी कहा जाता था। ठीक है, एंड उनमें ज़्यादातर जो घुमंतु भिक्षु थे वो शामिल थे। इनको बाबा भी कहा जाता था। ये घूमते थे तथा घूम घूम कर अपना जो संदेश है वो पहुंचाते थे। ठीक है, हालांकि इनके बारे में कोई लिखित विवरण नहीं मिला है अब तक। अब अगर हम सूफीवाद की बात करें तो इस्लाम के भीतर ये एक उदार सुधार आंदोलन था। ठीक है, इसका जो मुख्य लक्ष्य था वो इस्लाम में जो कुछ आ, बातें थी उनमें सुधार करना था। ठीक है, तो सूफीवाद जो था ये एक तरीके का सुधार आंदोलन था। ठीक है, इसकी उत्पत्ति अगर देखें तो फारस में इसकी उत्पत्ति हुई थी। फारस यानी कि पर्शिया में। ठीक है, इंग्लिश में पर्शिया, हिंदी में फारस। फारस में, फारस एक देश का नाम है जहाँ पर इसकी उत्पत्ति हुई थी, इसका ओरिजिन हुआ। ग्यारहवीं शताब्दी में ये भारत में काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध हुआ तथा भारत में इसका फैलना कब शुरू हुआ? ग्यारहवीं शताब्दी में। ठीक है, जो सूफ़ी थे उनको फ़कीर भी कहा जाता था। ठीक है, इनकी भक्ति काफ़ी गहरी होती थी, थी ईश्वर के प्रति। अब अगर हम सूफ़ी संतों की बात करें तो जो सूफ़ी संत थे ये गहरी भक्ति करने पर जोर देते थे। इनका मानना था कि अगर व्यक्ति ईश्वर को प्राप्त करना चाहता है तो उसको गहरी भक्ति करनी होगी, अच्छे से भक्ति करनी होगी। ठीक है, इसके अलावा ये नैतिकता के पतन को नापसंद करते थे, मतलब कि ये मानते थे कि नैतिकता होनी चाहिए, किसी भी व्यक्ति को नैतिकता को नहीं छोड़ना चाहिए। वो मानते थे कि जिस व्यक्ति के अंदर नैतिक गुण नहीं होते वो व्यक्ति मनुष्य कहलाने के योग्य नहीं है। तो नैतिक गुण यानी कि मोरल वैल्यूज़ हर पर्सन में, हर व्यक्ति में होनी चाहिए। ठीक है, उन्होंने ईश्वर तथा व्यक्तिगत आत्मा के बीच के बंधन के रूप में प्रेम पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि ईश्वर तथा आत्मा के बीच में जो संबंध है वो प्रेम का है एंड प्रेम के द्वारा ही ईश्वर को प्राप्त किया जा सकता है। ठीक है, एंड अगर हम ईश्वर से प्रेम करना चाहते हैं तो हमें मानवता से प्रेम करना होगा, मतलब कि हमें जो गरीब असहाय लोग हैं, जो ज़रूरतमंद लोग हैं, उनकी मदद करनी होगी, क्योंकि जब हम उनकी मदद करेंगे, जब हम उनके प्रति अपने प्रेम को दर्शाएंगे, उनके प्रति अपने मन में करुणामय विचार रखेंगे, तो जो ईश्वर है वो भी प्रसन्न होंगे। तो ये उनकी विचारधारा थी जो सूफी संत थे, ठीक है। सूफियों का मानना था कि मानवता की सेवा ईश्वर की सेवा के समान है। अगर हम ईश्वर की सेवा करना चाहते हैं तो हम मानव की सेवा करके ईश्वर को प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। उन्होंने कहा कि आत्म अनुशासन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जो व्यक्ति आत्म अनुशासन से नहीं रहता वो ईश्वर को कभी प्राप्त नहीं कर सकता। इसके अलावा जो सूफी संत थे वो आंतरिक शुद्धता पर जोर देते थे। वो मानते थे कि बाहरी आचरण करने से कुछ नहीं होता, बाहरी दिखावा करने से कुछ नहीं होता, आंतरिक शुद्धता होनी चाहिए, मतलब कि व्यक्ति के अंतर मन में ईश्वर के प्रति प्रेम होना चाहिए, ठीक है। जो सूफी थे वो मानते थे कि ईश्वर के प्रति प्रेम जगाकर भक्ति करके ही हम मोक्ष की प्राप्ति कर सकते हैं। वो मानते थे कि प्रेम तथा भक्ति ही मोक्ष की प्राप्ति का एकमात्र साधन है, ठीक है। एंड जो सूफीवाद थे उन्होंने ध्यान करने पर जोर दिया। उन्होंने कहा व्यक्ति को अच्छे कार्य करने चाहिए। अगर व्यक्ति कोई गलती से पाप कर देता है कर देता है तो उसका पश्चाताप करना चाहिए। वो मानते थे कि पश्चाताप जो है वो सारे पापों को नष्ट कर देता है, ठीक है। इसके अलावा व्यक्ति को तीर्थ यात्रा करनी चाहिए, उपवास करने चाहिए, दान ज़रूर करना चाहिए। तो ये सूफी संतों ने इन सब चीज़ों पर जोर दिया तथा अपने उपदेशों में इन सब चीज़ों को महत्व दिया, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्यारहवीं शताब्दी में सूफीवाद पॉपुलर होना शुरू हुआ एंड बारहवीं शताब्दी आते आते सूफी जो थे वो बारह आदेशों में या बारह सिलसिलों में संगठित हो गए। मतलब कि जो sufism था, जो सूफीवाद था, उसमें बारह विभाग बन गए, बारह शाखाओं में वो विभाजित हो गया, ठीक है। आ, सिलसिला क्या होता है? सिलसिला जो है वो एक तरीके का आप आ, समूह मान सकते हैं। अब प्रत्येक सिलसिला जो होता था उसका एक प्रमुख होता था, ठीक है, जिसको फ़कीर कहा जाता था। वो ही पूरे सिलसिले को हैंडल करता था, संभालता था एंड अपने शिष्यों के साथ खानकाह यानी कि धर्मशाला में रहता था। जो सिलसिले का प्रमुख होता था उसको शिक्षक या पीर भी कहा जाता था, ठीक है। एंड उनके जो शिष्य होते थे उनको मुरीद कहा जाता था, ठीक है। सिलसिले का जो प्रमुख होता था वो होता था शिक्षक, जिसको पीर या मुर्शिद कहते थे एंड उनके जो शिष्य होते थे उनको मुरीद कहा जाता था, ठीक है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। प्रत्येक पीर या प्रत्येक शिक्षक जो थे वो अपने कार्य को आगे बढ़ाने के लिए एक उत्तराधिकारी को या वली को नामांकित करते थे, जो कि उनकी मृत्यु के बाद उनके सिलसिले को आगे बढ़ाए, ठीक है। तो इसके लिए वो अपना एक उत्तराधिकारी बनाते थे जिसको वली कहा जाता था, ठीक है। धीरे धीरे क्या हुआ, अलग अलग खानकाहें बनी, खानकाह यानी कि धर्मशाला जहाँ पर जो सिलसिले के प्रमुख होते थे वो अपने शिष्यों के साथ रहते थे, ठीक है, एंड उपदेश देते थे। धीरे धीरे क्या हुआ, संगीत मंडली भी उसमें वो नियुक्त करने लग गए। संगीत मंडली के द्वारा वो मिलकर क्या करते थे, गाना गाते थे, मतलब कि कव्वाली गाते थे, ठीक है। कव्वाली का जो विकास था वो भी इसी काल में हुआ था, तो ये भी इम्पोर्टेंट है। अच्छा, उस समय के जो चार सबसे लोकप्रिय सिलसिले थे वो थे चिश्ती, सुहरावर्दी, कादरी तथा naqshbandi. तो आपके सिलेबस में सारे सिलसिले आपको नहीं पढ़ने, सिर्फ naqshbandi पढ़ना है। तो ये naqshbandi सिलसिले के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे, ठीक है। तब तक के लिए आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। Thank you for watching this video.